अगर आप लोगों ने Map, Filter और Reduce के बारे में सुना है तो ये हायर ऑर्डर एरे मेथड्स होते हैं। अगर आप लोग Map, Filter और Reduce को इस्तेमाल करते हैं तो आपका काफ़ी टाइम बचता है। आज के इस वीडियो में यही मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि Map, Filter और Reduce को इस्तेमाल करके कैसे अपना टाइम बचाना है। ये मॉडर्न JavaScript के मेथड्स हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और इन मेथड्स को देखते और समझते हैं। सो गाइस, अब हम लोग सीखने वाले हैं Map, Filter और Reduce के बारे में। तो मैं जल्दी से क्या करूँगा, Replit के अंदर अपने इस Ultimate JavaScript course वाले फोल्डर में एक ट्वेंटी Repl बनाऊंगा। तो मैं इसको खोलूंगा और यहाँ पर मैं एक Repl बनाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने Map Filter Reduce नाम से एक Repl बना ली है और मैं नोट्स में दोबारा आऊँगा और आपको एक एक करके बताऊँगा Map, Filter और Reduce के बारे में। सबसे पहले हम लोग जानेंगे Map मेथड के बारे में। Map मेथड कुछ नहीं करता है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। हमने फॉर ईच के बारे में देखा था पिछले वीडियो में और हम लोगों ने ये देखा था कि फॉर ईच एक आर्ग्यूमेंट लेता है जो कि वैल्यू होती है और हम प्रिंट कर सकते हैं, उस वैल्यू के साथ कुछ भी कर सकते हैं। बट एक्चुअल में फॉर ईच तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है, वैल्यू, इंडेक्स और एरे। वैल्यू क्या होती है? वैल्यू जैसे कि A is equal to one two three है तो वन टू और थ्री के करके आएगा। इंडेक्स क्या होती है? ज़ीरो वन टू और एरे ये एंटायर एरे होता है। Map के अंदर भी वैल्यू, इंडेक्स और एरे रहते हैं आर्ग्यूमेंट्स, और उसी के साथ साथ आप लोग जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हो फॉर ईच और Map के साथ कभी भी। और देखो एक चीज़ और, क्या इसको रटने की ज़रूरत है, क्या इसको याद रखने की ज़रूरत है? एब्सोल्युटली not, क्योंकि आप लोग इसको एज अ रेफरेंस यूज़ कर सकते हो। इस नोट्स को आप लोग गूगल सर्च कर सकते हो, आप लोग अपना रेफरेंस बना सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग को रटने की ज़रूरत है किसी भी चीज़ को। विद that said, हम लोग आएंगे अपनी Repl में, एक एरे बनाएंगे और उस एरे के अंदर मैं लिखूँगा 45, 23 और 21। अब ये नंबर्स ही मैंने क्यों लिखे, कुछ और क्यों नहीं लिखे भाई, रैंडम है, ठीक है। इसको मैं अगर कंसोल डॉट लॉग कर दूं तो आप कहोगे कि भाई क्या टाइम पास कर रहे हो, ठीक है। तो मैं इसको कंसोल डॉट लॉग नहीं करूँगा, थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। मैं जस्ट, अ, इसको रन करके देखना चाहता था कि Repl चल रही है ढंग से कि नहीं चल रही है, चल रही है, ठीक है। तो A R R is equal to मैंने कुछ इस तरह से लिखा। अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर Map लिखूँ, A R R dot map, और मैं एक फंक्शन चला दूँ कुछ इस तरह से, और यहाँ पर सिर्फ एक, यहाँ पर मैं, आ, मैं एक काम करता हूँ, इसको वैल्यू इस तरह से लिखता हूँ क्योंकि नोट्स में भी मैंने वैल्यू यूज़ किया है। आप एलिमेंट लिख सकते हो, ठीक है, वैल्यू लिख सकते हो, बस इंश्योर ये करना कि ये फंक्शन जो भी आर्ग्यूमेंट ले रहा है वही चीज़ आपको यहाँ पर मिले। अगर मैं कंसोल डॉट लॉग वैल्यू कर दूंगा और इसको रन करूँगा तब क्या होगा? सिंपल सी बात है, मैं इसको ज़रा हटा देता हूँ, कंसोल डॉट लॉग एरे को हटा देता हूँ। सिंपल सी चीज़ है कि एक एक करके ये वैल्यूज़ प्रिंट हो जाएंगी। बट Map में और फॉर ईच में फ़र्क क्या रह गया फिर, ठीक है, क्या फ़र्क रह गया? तो जो Map होता है वो एक नया एरे बनाता है, ठीक है, by performing some operations on each array elements, ठीक है, एक नया एरे बनाता है और उसको रिटर्न करता है। तो मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ कि let A is equal to this और कंसोल डॉट लॉग ए, और मैं यहाँ पर रिटर्न कर सकता हूँ कोई चीज़। जैसे मान लो मैंने रिटर्न कर दिया वैल्यू, ठीक है, तो क्या होगा कि सेम एरे बन जाएगा। But this doesn't make any sense क्योंकि मैं एग्जैक्टली सेम एरे बना रहा हूँ, इसलिए मैं वैल्यू प्लस वन लिखूंगा। और आप देखो इन सारे एलिमेंट्स में एक एक ऐड करके एक नया एरे बन गया। तो Map हम यूज़ करते हैं जब हमें एक नया एरे बनाना होता है, और फॉर ईच हम यूज़ करते हैं जब हमें कोई ऑपरेशन करना होता है एक एरे के एग्जिस्टिंग एलिमेंट्स पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को समझने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई क्या फ़र्क है फॉर ईच में और Map में। यही फ़र्क है, Map बनाता है एक नया एरे और फॉर ईच लूप क्या करता है, एक लूप है जो कि बार बार चलता है और हर एरे एलिमेंट के लिए जो है कुछ करता है, ठीक है। I hope आप समझ गए इस चीज़ को। अब सुनना मेरी बात को ध्यान से। अब फॉर ईच और Map जो फंक्शंस होते हैं एरे के, उसके कुछ एडिशनल आर्ग्यूमेंट्स होते हैं जो कि आप दे सकते हो। एक होता है इंडेक्स और एक होता है एरे। अगर मैं यहाँ पर इंडेक्स लिख दूँ, सिर्फ यहाँ पर वैल्यू और इंडेक्स लिख दूँ और यहाँ पर कंसोल लॉग करूँ वैल्यू और इंडेक्स, तो क्या होगा कि सबसे पहले 45 आएगा, फिर 0 आएगा, फिर 45 23 आएगा, 1 आएगा, तो मुझे वैल्यू और इंडेक्स मिल जाएगी। और मैं तीसरा आर्ग्यूमेंट भी दे सकता हूँ और मैं यहाँ पर एरे दे सकता हूँ, ठीक है। तो वैल्यू इंडेक्स एरे अगर मैं तीनों चीज़ें प्रिंट करूँ तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये तीनों चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी, 45 0 दिस, 23 1 और पूरा एरे, 21 2 और पूरा एरे, और ये जो कंसोल डॉट लॉग ए जो कि नया एरे बना वो प्रिंट हो गया, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हो, वैल्यू को ले सकते हो, इंडेक्स को ले सकते हो और एरे को ले सकते हो जब आप Map यूज़ कर रहे हो। सेम चीज़ आप फॉर ईच के साथ भी कर सकते हो, ठीक है। और आपको एक नया जो एरे है वो मिल जाएगा, ठीक है। वो नया एरे क्या होगा, जो भी चीज़ रिटर्न हो रही है उन एलिमेंट से बना हुआ होगा। जैसे कि मान लो मैं वैल्यू प्लस इंडेक्स करता हूँ, ठीक है, तो 45 में 0 जोड़ेगा, 23 में 1 जोड़ेगा, 21 में 2 जोड़ेगा, तो हमें मिलेगा 45, 24 और 23, ठीक है। तो 45, 24 और 23 हमें मिलेगा, ठीक है। तो हम इन वैल्यूज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं इस फंक्शन के अंदर, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान में रखना। तो ये होता है Map कि एक नया एरे बना दो और किन वैल्यूज़ के साथ बनाओ नया एरे, इन वैल्यूज़ के साथ बना दो कि भाई पहला जो एलिमेंट होगा उस नए एरे का वो होगा वैल्यू प्लस इंडेक्स। इंडेक्स क्या होगी पहली आइटरेशन के लिए 0, वैल्यू क्या होगी 45, फिर उसके बाद क्या होगी इंडेक्स हो जाएगी 1, वैल्यू क्या होगी 23, फिर इंडेक्स क्या हो जाएगी 2, वैल्यू क्या हो जाएगी 21। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एरे Map मेथड, ठीक है। अब मैं जो आप लोग को बताने चाह रहा हूँ वो है Filter मेथड, ठीक है। और Filter मेथड एकदम सिंपल है। आपके पास एक एरे है, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर A R R one, A R R two, A R R three करता हूँ। मान लो मैं यहाँ पर ए आर आर टू कर देता हूँ, ठीक है। A R R two is equal to मान लो मैंने ये कर दिया और मैंने 0, 3 और 5 यहाँ पर मान लो रख दिया, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ वो एलिमेंट्स मिले जो कि 5 से या फिर मान लो 10 से छोटे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, लिखूँगा A R R dot filter और एक फंक्शन दे दूंगा जो कि एक Filter फंक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वैल्यू डाल दूंगा, ठीक है। कुछ भी नाम रख सकते हो इसका, वैल्यू रख सकते हो आप, ए रख सकते हो, और आप यहाँ पर रिटर्न कर दो ए ग्रेटर देन या फिर लेस देन 10, अब जिन जिन आइटम्स के लिए ए लेस देन टेन होगा वो आइटम्स हमारे नए एरे में रहेंगे। तो मैं यहाँ पर let A two is equal to करूँ अगर, और इसके बाद console dot log A two करूँ, मैं यहाँ पर console dot log A two करूँ, तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि मुझे सिर्फ वो एलिमेंट्स मिलेंगे जो कि दस से छोटे हैं। तो मैंने क्या किया, Filter को एक Filter फंक्शन दिया, जिन जिन वैल्यूज़ के लिए Filter फंक्शन ट्रू रिटर्न कर रहा है वो वो वैल्यूज़ मुझे मेरे नए एरे में मिल गई। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अगर आपको समझ में नहीं आया दोबारा सुनो मैंने क्या कहा। मैंने लिखा एरे का नाम, लिखा डॉट Filter, इसके अंदर एक फंक्शन दिया और वो फंक्शन जिन जिन वैल्यूज़ के लिए ट्रू रिटर्न कर रहा है वो वो वैल्यूज़ मुझे मेरे ए टू में मिल जाएंगी। जैसे कि 45 is not less than 10, 23 is not less than 10, 21 is not less than 10, 0, 3 and 5 are less than 10। तो इस ऑर्डर में ये नए एरे में आ गए। ठीक है, 0, 3 और 5 आउटपुट आ गया। और ये जो ये आउटपुट दिख रहा है आपको वो इसका आउटपुट दिख रहा है, ये मैंने यहाँ पर ये लिखा हुआ है और ये कंसोल लॉग लिखा हुआ है इसलिए दिख रहा है। ठीक है, अगर मैं इसको कमेंट आउट भी कर दूँ आप लोगों के लिए तो आप लोग को सिर्फ ये हमारा Filter वाला एरे दिखेगा 0, 3 और 5। ठीक है, सो आई होप कि आपको Filter समझ में आ गया। Filter की डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है, filters an array with values that passes a test. ठीक है, आप क्या करते हो, एक फंक्शन देते हो, वो फंक्शन जिस जिसके लिए ट्रू रिटर्न कर रहा है वो वैल्यूज़ आपको देखने को मिलेंगी अपने नए एरे में, और जिन जिन के लिए ट्रू रिटर्न नहीं कर रहा है वो आपको नहीं मिलेंगी देखने को नए एरे में। क्या ये फंक्शंस हमारे ओरिजिनल एरे को मॉडिफाई करते हैं? द आंसर इज़ नो, नहीं करते हैं। तो अगर मैं सिर्फ ए आर आर को प्रिंट करूँ यहाँ पर, ठीक है, उसको मैं ऐसे कर देता हूँ, सिर्फ ए आर आर को अगर मैं प्रिंट करूँ यहाँ पर तो मेरा ए आर आर चेंज नहीं होगा, 45, 23, 21 ही रहेगा। और सिमिलर वे में अगर मैं ए आर आर टू को प्रिंट करूँ, अगर मैं यहाँ पर कहूँ ए आर आर टू क्या है मेरा, तो ओरिजिनल एरे मेरा यहाँ पर भी चेंज नहीं होगा। ठीक है, ए आर आर टू मेरा यहाँ पर भी चेंज नहीं होगा, 45, 23, 21, 0, 3, 5 ही रहेगा। ठीक है, तो मेरा ओरिजिनल एरे चेंज नहीं होगा, याद रखना। ठीक है, अब बात करते हैं रिड्यूस मेथड की, और सबसे ज़्यादा लोग रिड्यूस में ही कंफ्यूज होते हैं। ठीक है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि रिड्यूस डिफिकल्ट है, मेरे हिसाब से बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। ठीक है, रिड्यूस मेथड। तो मैं एक काम करता हूँ, जितने भी कंसोल लॉग्स हैं उनको ज़रा मैं कमेंट आउट कर देता हूँ ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, अब रिड्यूस मेथड क्या करता है, जैसे मान लो मेरे पास एक ए आर आर थ्री है, ठीक है, एक नया एरे बना रहा हूँ यहाँ पर ताकि कॉन्टेक्स्ट सामने रहे, समझ में आए आपको। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ इसमें कुछ सिंपल वैल्यूज़ रखेंगे कि मैं जो चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है, और रिपीटेड भी रख सकता हूँ मैं वैल्यूज़ एरेज में, कोई ऐसा रूल नहीं है कि मैं रिपीटेड वैल्यूज़ नहीं रख सकता। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ A R R three dot reduce और मैं यहाँ पर डालता हूँ ए, मैं बी भी डाल सकता हूँ, मैं हैरी भी डाल सकता हूँ, मेरी मर्जी। ठीक है, इस फंक्शन के अंदर का आर्ग्यूमेंट मेरी मर्जी, बस उसी नाम से मुझे वैल्यू अंदर मिलेगी फंक्शन के। समझ रहे हो आप लोग इस बात को? जैसे मैंने यहाँ पर एच लिख दिया मान लो, तो मुझे यहाँ पर मिलेगी, मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ रिटर्न एच, ठीक है, एच वन एच टू कर लेता हूँ, return H one plus H two. ठीक है, अब क्या होगा अगर मैं यहाँ पर A R R three dot reduce और एक फंक्शन दे दूँ तो क्या चीज़ रिटर्न होगी। मान लो मैं न्यू ए आर आर थ्री करके एक नया एरे बनाता हूँ और इसको कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, न्यू ए आर आर थ्री, ठीक है, इसको मैं रन करूँ तो आप लोग देखना कि प्रिंट होगा 14। अभी 14 कहाँ से आया, ठीक है। ये क्या करता है कि इस फंक्शन को देखता है सबसे पहले, ठीक है, जो रिड्यूस होता है इस फंक्शन को देखता है। इस फंक्शन को देखने के बाद ये देखता है कि ये क्या कर रहा है। ये फंक्शन बहुत सिंपल सा काम कर रहा है, H one plus H two कर रहा है। सबसे पहले ये 1 और 2 लेगा, इस फंक्शन से पास कराएगा, इस वाले फंक्शन से पास कराएगा, क्या आया, 3 आया। अब ये 3 और 3 लेगा, फिर इस फंक्शन से पास कराएगा, क्या आया, 3 प्लस 3 6 आया। फिर ये 6 और 5 लेगा, इस फंक्शन से पास कराएगा, क्या आया, 11 आया। फिर उसके बाद ये 11 और 2 लेगा, इस फंक्शन से पास कराएगा, क्या आया, 13 आया। फिर ये 13 और 1 लेगा, इस फंक्शन से पास कराएगा, क्या आया, 14 आया, और 14 रिजल्ट हो जाएगा। तो बेसिकली ये क्या करता है, पहली वैल्यू को और दूसरी वैल्यू को लेकर इस फंक्शन को रन करेगा, फिर उसके बाद जो उसका रिजल्ट आएगा उसको इसके साथ चलाएगा, इसी फंक्शन को। फिर जो रिजल्ट आएगा वो और 5 के साथ इस फंक्शन को चलाएगा, फिर जो रिजल्ट आएगा वो और 2 के साथ इस फंक्शन को चलाएगा, इस फंक्शन को। फिर उसके बाद जो रिजल्ट आएगा वो और 1 के साथ इस फंक्शन को चलाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये फंक्शन आर्ग्यूमेंट लेता है। डॉट रिड्यूस के बाद आपको एक फंक्शन देना पड़ेगा। मान लो मैं इसको रिड्यूस अंडरस्कोर फंक का नाम दे दूँ और इसको कुछ इस तरह से बनाऊँ, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? एब्सोल्युटली कर सकता हूँ यार, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ। ये मैंने फंक्शन अलग से बना दिया और इसी फंक्शन इसके अंदर दे दिया। फंक्शन एक वेरिएबल की तरह बनाया जा सकता है JavaScript में। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक फंक्शन बना लिया पहले, इसके बाद पास कर दिया और मैंने यही नोट्स में लिखा हुआ है, reduces an array to a single value, ठीक है। यहाँ पर एक सम नाम का, ऐड नाम का फंक्शन है जिसको मैंने नोट्स में डिफाइन नहीं किया हुआ है, लेकिन आप लोग यहाँ पर देखो कि नंबर्स डॉट रिड्यूस जब एक फंक्शन दिया जाएगा जो कि दो नंबर्स को ऐड करता है तो 8 और 1 ऐड हो जाएंगे, फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसमें 7 ऐड हो जाएगा, फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसमें 11 ऐड हो जाएगा और फाइनली सम एक वैल्यू होगी। तो रिड्यूस एक वैल्यू रिटर्न करता है, Filter एरे रिटर्न करता है और Map भी एक एरे रिटर्न करता है। ये बात आप लोग को याद रखनी चाहिए, ठीक है। आई होप कि आप लोग को मज़ा आया। Map Filter Reduce इतने ही सिंपल थे यार, और हाँ ये सिंपल है यार, अब मैं क्या करूँ, सिंपल है तो ठीक है। Map Filter Reduce को बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट माना जाता है कि यार ये Map Filter Reduce तो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, भाई बहुत सिंपल है, ठीक है। Map भी आपको समझ में आ गया होगा, Filter भी आ गया होगा, रिड्यूस भी आ गया होगा। आई होप कि अब आप लोगों को कभी दिक्कत नहीं होगी Map Filter Reduce में, ठीक है। विद दैट सेड आप लोग JavaScript की Playlist एक्सेस करो। आने वाले वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराऊंगा और उसके बाद JavaScript को और ऊंची उड़ानों तक हम लोग लेकर जाएंगे। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.